हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज बनाते हैं घर की बची हुई चीज़ों से ये डिलीशियस pulao. ये देखने में देखिए कितनी अच्छी लग रही है और खाने में भी उतनी ही अच्छी लगती है। लेकिन ये बनाया है मैंने घर की बची हुई चीज़ों से, बचे हुए खानों से। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमारी बच जाती हैं तो हम सोचते हैं कि अब इसका क्या करें, तो इससे आप बनाएं ये pulao. Welcome back to my channel. चलिए pulao बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कुकर रख लिया है। Pulao आज हम कुकर में ही बनाने वाले हैं। तो कुकर में मैंने डाल दिया है दो टेबल स्पून घी और ये कुछ खड़े मसाले मैंने डाल दिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची, तीन लौंग, एक छोटी इलायची और एक डाल दिया है तेज़ पत्ता। ये सारी चीज़ें डालकर थोड़ा सा दस से बीस सेकंड के लिए इसको फ्राई होने के लिए रखेंगे। उसके बाद जब ये फ्राई हो जाए तो उसके बाद मैंने डाल दिया है ये ज़ीरा वन टीस्पून। और ज़ीरा जब चटक जाए थोड़ा सा तब डाल देंगे इसमें ये चार से पाँच हरी मिर्ची, बीच से कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। तो हरी मिर्ची डालकर भी हम थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे इसके साथ। और इसके बाद डाल देंगे ये एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। बस ये एक प्याज ही मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। सारी चीज़ें बहुत ही कम डालेंगे क्योंकि हम बची हुई चीज़ों का यूज़ ज़्यादा कर रहे हैं, यूटिलाइजेशन है यहाँ पे चीज़ों का। तो ये मैंने इतना ही बस डाला हुआ है, थोड़ा सा घी, थोड़ा सा प्याज और दो चार हरी मिर्ची। तो प्याज थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और गोल्डन कलर की नहीं करना है, बस पिंकिश हो जाए हल्की सी। तो प्याज फ्राई हो गई है। अब डाल दिया मैंने ये कटे हुए आलू, छोटे छोटे आलू, दो आलू मैंने कट कर लिए थे इस तरह से और कट करके मैंने डाल दिया। और ये मेरे पास शिमला मिर्च था और ये टमाटर था, तो ये थोड़ा थोड़ा मैंने इसको भी कट कर लिया। और ये थोड़ा मेरे पास गाजर भी पड़ा हुआ था तो मैंने ये थोड़ा सा गाजर भी कट करके इसमें डाल दिया है। ये सब चीज़ें आपके पास ना हो तो आप नहीं डालिए, आप सिर्फ बची हुई चीज़ों से भी बना सकते हैं, सिर्फ आलू डाल के बना दीजिए। लेकिन मेरे पास पड़ी हुई थी तो मैंने डाल दिया है, इससे टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो आप आपके पास अगर हो तो आप ज़रूर इसको डालिएगा। ये सारी चीज़ें डालकर थोड़ा सा इसको घी के साथ फ्राई करेंगे और तीस से चालीस मिनट के लिए, तीस से चालीस सेकेंड के लिए बस इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद ये मैंने डाल दिया है इसमें थोड़ी सी सब्ज़ी मेरे पास बची हुई थी उसको मैंने डाल दिया है। और ये कीमा, आलू कीमा मेरे पास बचा हुआ पड़ा था उसको भी मैंने डाल दिया है इसमें। इस ये चीज़ें डालकर भी थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे सब्जियों के साथ। और ये गोश्त का सालन भी मेरे पास कल का बचा हुआ था तो इसको भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो ये गोश्त का सालन है, इसको भी इसमें डाल देंगे और सारी जो सब्जियां हैं उसके साथ अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा भून लेंगे थोड़ी देर के लिए बस। तो ये मैं भून रही हूँ और जब ये भुन जाए तो इसके साथ साथ ही मैंने इसमें ये डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून डाला है मैंने इसको। और इस, इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे क्योंकि अदरक लहसुन की तो बहुत कच्ची स्मेल आती है, तो थोड़ा सा भून लेंगे कि इसकी अच्छी सी खुशबू आ जाए। और उसके बाद ये मैंने डाल दिया है चिकन मसाला, थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ाने के लिए मैंने ये चिकन मसाला ऐड कर दिया है।
तो आप अपने हिसाब से डालिए, नहीं पसंद करते हैं तो ना डालें, लेकिन डाल देने से टेस्ट थोड़ा और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। मतलब बिल्कुल ही पता नहीं चलता है कि ये बची हुई चीज़ मैंने इसमें यूटिलाइज़ किया हुआ है। तो इसके लिए मैंने कुछ अलग से चीज़ें भी डाल दी, जैसे कुछ वेजीज़ डाली और ये चिकन मसाला डाल दिया। तो दो टेबल स्पून मैंने चिकन मसाला डाला हुआ था और ये डालकर थोड़ी देर के लिए 10 से 20 सेकंड के लिए सिर्फ इसको भी भून लेंगे सारी सब्जियों के साथ। उसके बाद मैंने पानी डाल दिया है और अब डाल रही हूँ मैं चावल, साथ ही चावल डाल देंगे। तो दो कटोरी चावल की मैं ये pulao बना रही हूँ, तो मैंने चार कटोरी पानी, उसी कटोरी, सेम कटोरी से मैंने चार कटोरी पानी इसमें डाल दिया था और सारा चावल डाल दिया इसमें। और अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक तो जो बची हुई मेरे खाने थे, मतलब कीमा वगैरह जो था, सब में नमक था, तो नमक मैं थोड़ा कम ही डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालिए। और इसको मैंने लगा दिया है, लिड बंद कर दिया। और अब मीडियम टू हाई फ्लेम पे, मैंने हाई नहीं करेंगे, मीडियम भी नहीं, मीडियम से थोड़ा ज़्यादा फ्लेम करके मैंने इसको रख दिया है। और एक सीटी ये आ चुकी है, बस एक सीटी में ही ये हमारा pulao बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। और मैंने इसको यहाँ पर एक सर्विंग ट्रे में निकाल भी लिया है। इस तरह से आप सर्व करिए, किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने ये बची हुई सब्जियों का यूटिलाइजेशन किया हुआ है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, अगर आपके घर में ये सारी चीज़ें बची हुई हो तो ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि अच्छी बनी या नहीं। तो रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और पूरा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।